Hello friends, welcome to my smart classes. यदि आप इस चैनल में नए हैं तो सबसे पहले जो है इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही साथ जो है घंटी का बटन ज़रूर दबाएं, जिससे कि सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन जो है आप तक आसानी से पहुंच सके। इससे पहले हम लोग जो है सल्तनत काल में जो पढ़ रहे थे उसमें जो है गुलाम वंश और खिलजी वंश को जो है समाप्त कर चुके हैं। इसके बाद जो है अगला वंश जो है वो वंश है तुगलक वंश। ये थोड़ा जो है लंबा वीडियो होगा और ये पूरा वंश जो है कम से कम तीन वीडियो में जो है कवर किया जाएगा, क्योंकि ये सल्तनत काल का जो है सबसे अधिक समय तक चलने वाला वंश है और इससे भी जो है प्रश्न जो है बहुत ज़्यादा आने की संभावनाएं होती है, इसलिए इस वंश को बहुत अच्छी तरीके से समझिए। तो चलते हैं तुगलक वंश को पढ़ते हैं। तुगलक वंश जो है तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह तक जो है शासन किया। और इस वंश के संस्थापक जो थे वो थे गयासुद्दीन तुगलक, जो इसका उपाधि जो था मलिक अल गाजी, ये उसकी उपाधि थी। इसने जो है तेरह सौ बीस से तेरह सौ पच्चीस तक जो है शासन किया। पाँच साल तक जो है इनका शासन चला था गयासुद्दीन तुगलक का। और गयासुद्दीन तुगलक जो था बहुत ही योग्य और साहसी शासक था। इसने जो है मंगोलों से जो है उनतीस बार जो है बहादुरी पूर्वक टक्कर ली थी। इसलिए अगर प्रश्न आ जाए कि सबसे ज़्यादा जो है मतलब मंगोलों से कौन टकराया या फिर किसने लड़ाई की, तो इसका आंसर जो होगा वो होगा गयासुद्दीन तुगलक। इसने एक उपाधि धारण की थी गाजी की, जो कि दिल्ली सल्तनत में जो है इस उपाधि को धारण करने वाला जो है पहला शासक था। इसके बाद जो है गाजी की उपाधि जो है मुग़ल काल में बाबर के द्वारा लिया जाएगा। ये गाजी का अर्थ होता है काफिरों का वध करने वाला। तो गयासुद्दीन तुगलक जो था ग्यास मतलब तुगलक वंश का प्रथम शासक था और इसके जो है गाजी मलिक के नाम से भी जाना जाता था। इसकी जो माता थी वो एक हिंदू जाट थी और इसके पिता जो है कैरोरा तुर्क था, जो कि बलबन का दास था। कहने का मतलब है कि बलबन के समय में ही जो है इसके पिताजी जो है मतलब भारत आ चुके थे और बलबन का दास था गयासुद्दीन तुगलक का पिताजी। और इसने जो अभियान चलाया, जो महत्वपूर्ण अभियान था, चूँकि साहसी तो था ही, और बहुत ही योग्य शासक था। इसके जो महत्वपूर्ण अभियान है उसमें जो है दियालपुर या फिर दीपालपुर का राज्यपाल नियुक्त किया गया था। इसके अब जो इससे पहले यानी कि शासक बनने से पहले जो है ये दियालपुर या फिर दीपालपुर का राज्यपाल नियुक्त किया गया था। ये प्रश्न पूछा भी जाता है क्या गयासुद्दीन तुगलक जो था किस जगह का जो है राज्यपाल था, तो ये जो था दीपालपुर का था। इसने जो है उनतीस बार मंगोलों के विरुद्ध जो है लड़ा, उन्हें बाहर खदेड़ा, इसलिए जो है वह मलिक उल गाजी के नाम से भी प्रसिद्ध हुआ। ये जो है उसकी एक उपाधि मिल गई जो कि मुगलों से जो है सब उनतीस बार जो जाके ये टकराया था। इस और इसका एक और नाम मिलता है वो है गाजी बेग तुगलक। ये कुछ उपाधियां हैं जिसको जो है याद रखिएगा कि ये उपाधियां किन शासकों की है। इस तरह का प्रश्न आते हैं। तो गयासुद्दीन तुगलक का जो है एक है कि मलिक उल गाजी, ये है गाजी बेग तुगलक, और एक उपाधि जो है गाजी की उपाधि धारण की थी। इसके जो महत्वपूर्ण कार्य थे उसमें जो है एक बहुत महत्वपूर्ण कार्य था बटाई का प्रयोग जो है पुनः इसने जो है आरंभ कर दिया था। इससे पहले क्या था कि मतलब खिलजी वंश में जो है अलाउद्दीन खिलजी के समय में जो है ये प्रयोग जो है बंद हो चला था। और साथ ही साथ जो है इसने तुगलकाबाद शहर का निर्माण कराया था। गयासुद्दीन तुगलक ने जो है तुगलकाबाद शहर का निर्माण करवाया था। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा छीनी गई जागीरें पुनः लौटा दी, किसानों के हित में कार्य किया तथा राजस्व अधिकारियों को आदेश दिया कि कर की बढ़ोतरी जो है अधिकारियों को आदेश दिया गया कि इसकी बढ़ोतरी जो किया जाए वो एक बटा दस या फिर एक बटा ग्यारह से जो अधिक ना हो पाए। यहाँ पर क्या है कि अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया था, सभी तरह के जो जागीर जो है उसने छीन लिया था जितने भी थे जिनको जिनको मिला था, लेकिन गयासुद्दीन तुगलक ने जो है पुनः उसे लौटा दिया। और साथ ही साथ जो है किसानों पर भी जो है बहुत सारा कर जो लगाया गया था उन कर मतलब करों को भी जो है इसने समाप्त किया और करों को जो बढ़ोतरी का जो आदेश दिया वो एक बटा दस या फिर एक बटा ग्यारह से अधिक ना हो। बहुत सारे किताबों में जो है इन दो चीज़ों को लेके बहुत सारा मतलब अपवाद नज़र आता है कि इसमें बहुत सारा लिखा हुआ है कि ये एक बटा दस और एक बटा ग्यारह जो है किस चीज़ पर लगाया गया था, ठीक ना। तो वो हम लोग को नहीं जानना है, यहाँ हम लोग को यही जानना है कि एक बटा दस या फिर एक बटा ग्यारह से अधिक ना हो, इसका आदेश जो है गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा दिया गया।
और लगान जो है एक बटा पाँच या फिर एक बटा तीन इसके बीच में ही जो है वसूल किया जाए। नहरों तथा कुओं का प्रथम निर्माता जो था वो गयासुद्दीन तुगलक ही था। या कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, इसके बाद जो है फिरोज शाह तुगलक भी जो है बहुत सारे नहरों का निर्माण करता है, लेकिन गयासुद्दीन तुगलक जो है प्रथम निर्माता है जिसने नहरों और कुओं का निर्माण किया। साथ ही साथ जो है यातायात व्यवस्था और डाक प्रणाली का पूर्ण रूपेण जो है व्यवस्थापक जो है वो गयासुद्दीन तुगलक ही था। इसके बाद जो है मुग़ल काल में हम लोग जब पढ़ेंगे तो वो शेर शाह सूरी जो था उसने भी जो है यातायात व्यवस्था और डाक प्रणाली पर जो है बहुत ज़्यादा ध्यान दिया था। इसका संबंध जो है निजामुद्दीन औलिया के साथ में, जो कि एक सूफी संत थे, इनके साथ बहुत ज़्यादा जो है इनको मतभेद था। इसका कारण क्या था कि इससे पहले जो है इनको खुसरो के द्वारा जो है बहुत सारा धन जो है इनको दिया गया था और गयासुद्दीन तुगलक जो है ये चाहता था कि जितने धन आपको मिला है यानी कि निजामुद्दीन औलिया को, वो धन जो है वो लौटाने के लिए कहा था। तो निजामुद्दीन औलिया ने जो है इसी समय जो है कहा था कि हुनूज अभी दिल्ली दूर है, और ये बात जो है सिद्ध हो गया था कि इनकी मृत्यु जब हुई गयासुद्दीन तुगलक का, तो वो जो है दिल्ली नहीं पहुंच पाया था। प्रत्येक तीन बटा चार मील पर जो है डाक कर्मचारी की जो है नियुक्ति की गई। बंगाल को गयासुद्दीन तुगलक ने अपने अधीन किया। अब बंगाल अभियान से वापस आते समय अफगानपुर में लकड़ी का द्वार गिर जाने पर, कहीं कहीं पर जो है लकड़ी का द्वार के जगह में जो है लकड़ी का महल भी लिखा हुआ है, जो है गिर जाने पर जो है सुल्तान की मृत्यु जो है तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में हो गई। यही चीज़ निजामुद्दीन औलिया ने कहा था कि हुनूज अभी दिल्ली दूर है, यानी कि ये दिल्ली तक नहीं पहुंच पाया, उससे पहले ही जो इसकी मृत्यु हो गई। और इसका मकबरा जो है तुगलका बाद में है, और इसने जो है अपना मकबरा खुद बनाया था, उसी में जो है इसको दफनाया गया। साथ ही साथ जो है तेलंगाना का नाम जो है इसने बदलकर सुल्तानपुर कर दिया था। दाग और चेहरा प्रथा जो अलाउद्दीन खिलजी ने शुरू किया था, उस प्रथा को जो है इसने दोबारा प्रारंभ किया था। तो देखिए इसमें जो गयासुद्दीन तुगलक से जिन जगहों से प्रश्न पूछा जाता है, सबसे पहले जो है वो कहाँ का राज्यपाल था, ठीक ना। ये चीज़ याद रखिए। इसने मुगलों से कितने बार जो है सामना किया और जो निजामुद्दीन औलिया का जो ये कथन था, हुनूज अभी दिल्ली दूर है इन सभी जगहों से। इसके बाद जो है नहरों तथा कुओं का प्रथम निर्माता, और इसने जो आदेश दिया था कि एक बटा दस या एक बटा ग्यारह से अधिक जो है बढ़ोतरी जो किया गया है राजस्व का, उससे ज़्यादा ना हो पाए और लगान की वसूली जो है कितना पर किया गया। ये सब चीज़ ज़रूर याद रखिए, इससे प्रश्न ज़रूर आता है। और साथ ही साथ जो है इसका मकबरा कहाँ पर था और जो तेलंगाना का नाम बदल कर जो है इसने सुल्तानपुर कर दिया था। यहाँ पर एक कंट्रोवर्शियल प्रश्न होता है कि जब ये बंगाल से अभियान करके वापस आ रहा था अफगान में जो है, तो ये जो लकड़ी का द्वार या फिर लकड़ी का महल जो बनाया गया था, बहुत सारे जो उस समय के जो तत्कालीन लेखक जो थे उन्होंने ऐसा लिखा है कि मोहम्मद बिन तुगलक जो था वो खुद शासक बनना चाहता था, इसलिए जो है इस लकड़ी के महल को बनाया था और उसी ने जो है इसको जो है गिराया था। और बहुत सारे लेखकों ने इस चीज़ को कहा कि उस समय जो है वज्रपात हुआ था जिसके कारण जो है वो महल गिरा था। तो ये अलग अलग लेखक हैं, तत्कालीन लेखक जो उस समय के थे, उन्होंने अलग अलग कारण कहा है और इसमें जो है बहुत ज़्यादा हद तक जो है मोहम्मद बिन तुगलक को जो है दोषी ठहराया गया है। अगला जो शासक हुआ वो था मोहम्मद बिन तुगलक, जिसने तेरह सौ पच्चीस से तेरह सौ इक्यावन तक शासन किया। इसका जो मूल नाम था वो था जूना खां और इसकी उपाधि जो थी वो था उलूग खां। कंफ्यूज नहीं कीजिएगा कि मोहम्मद बिन तुगलक का ही नाम जो था वो था जूना खां या फिर जौना खां और इसकी जो उपाधि थी वो था उलूग खां। और ये जो था सर्वाधिक विशाल साम्राज्य इसी का था। पूरे सल्तनत काल में जो है पूरे बारह सौ छह से लेके पंद्रह सौ छब्बीस तक का इतिहास को पढ़िएगा तो सबसे विशाल साम्राज्य जो था वो मोहम्मद बिन तुगलक के पास में था। इसमें कितने प्रांत थे तो ये जो थे तेईस प्रांत जो थे इसके अधीन में थे। इसने जो है जहाँपनाह नगर, आदिलाबाद का किला जो है निर्माण जो है इसी ने किया था। और इसी के समय जो में जो है अफ्रीकी यात्री जो कि मोरक्को से आया था वो था इब्न बतूता, इसी के समय में आया था तेरह सौ तैंतीस में। भूलिएगा नहीं ईयर को भी, जिसमें कि ट्रिपल थ्री है, तेरह सौ तैंतीस। और इसकी एक प्रसिद्ध पुस्तक है रेहला, इससे भी जो है मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में बहुत सारी जानकारी मिलती है।
और दरबारी जैन विद्वान जो इसके दरबार में रहते थे वो थे राजशेखर और जीन प्रभा सूरी। और साथ ही साथ जो है मोहम्मद बिन तुगलक जो है पूरे सल्तनत काल का सर्वाधिक विद्वान सुल्तान था, यानी कि सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा सुल्तान जो था वो था मोहम्मद बिन तुगलक। और बुद्धिवाद एवं दर्शन का जो है ये जो है उपासक था। इसने जो है दीवाने कोही जो कि एक कृषि विभाग था और एक बटा दो भाग जो है उपज का जो है इसने वसूल किया था। यही एक बटा दो भाग जो है अलाउद्दीन खिलजी ने भी वसूल किया था राजस्व के रूप में। और इसी के समय में जो है विजयनगर और बहमनी राज्य के जो है अस्तित्व में भी आया था। साथ ही साथ जो है ये हिंदुओं के बहुत सारे त्योहारों में जो है भाग लिया करता था और ऐसा करने वाला जो है ये प्रथम सुल्तान था। जैसे होली, दशहरा, इन हिंदू त्योहारों में भी जो है मोहम्मद बिन तुगलक भाग लिया करता था। गयासुद्दीन तुगलक ने पहले ही मोहम्मद बिन तुगलक को जो है उलूग खां की उपाधि के साथ अपना युवराज घोषित कर चुका था। गयासुद्दीन तुगलक जो है अपने जीवन काल में ही जो है मोहम्मद बिन तुगलक को जो है अगला शासक घोषित किया था। इसकी उपाधि जो थी वो उलूग खां थी। यही घोषणा के चलते ही बहुत सारे तात्कालीन जो सारे मतलब लेखक थे उन्होंने कहा था कि इसने जो है हत्या की थी। गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु के चालीस दिन बाद इसने अपना राजाभिषेक कराया, मतलब कुछ दिन तक गम में था, उसके बाद जो है इसने राजाभिषेक कराया। इससे पहले मोहम्मद बिन तुगलक जो है जौना खां या जूना खां के नाम से जाना जाता था। सर्वाधिक विद्वान सर्वाधिक विद्वान जो है पूरे सल्तनत काल में था। इसने जो है खगोल शास्त्र, गणित, आयुर्विज्ञान सहित अनेक विद्वानों विद्वानों में जो है जो जो शिक्षा ग्रहण किया था उसमें पूरी तरह से जो है ये निपुण व्यक्ति था। इसके बाद है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने जो है गैर तुर्क एवं भारतीय मुसलमानों को भी सरकारी पदों पर नियुक्त किया, जिसके कारण बर्नी ने इसे जो है छिछोरा, माली, जुल्हा, नाई, रसोई आदि कहा था। यानी कि थोड़ा चिढ़ गया था बर्नी, चूँकि इसने जो है गैर तुर्क, इससे पहले क्या था जो खिलजी वंश तक जो है ज़्यादातर समय तक जो है तुर्कों को ही जो है मतलब सरकारी पदों में रखा जाता था और भारतीय जो मुसलमान थे उनको भी नहीं रखा जाता था। लेकिन मोहम्मद बिन तुगलक ने जो है इस पद्धति को तोड़ा और गैर तुर्क और भारतीय मुसलमानों को भी जो है उस पद पर जो है नियुक्त किया। मोहम्मद बिन तुगलक जो था वो खुरासान एवं इराक एवं ट्रांस ऑक्सियान को जीतने की योजना बनाई थी, लेकिन जीत नहीं पाया था। इसके लिए उसने जो है तीन लाख सत्तर हजार सैनिकों की जो है एक सेना तैयार की थी, लेकिन यह योजना कभी भी जो है हुई नहीं। दिल्ली सल्तनत का चौंतीस सर्वाधिक विद्रोह इसी के काल में हुआ था। ये प्रश्न आ सकता है कि पूरे दिल्ली सल्तनत में जो है सबसे ज़्यादा विद्रोह किस सुल्तान के काल में हुआ है, तो वो था मुहम्मद बिन तुगलक। उसके काल में जो है सर्वाधिक विद्रोह हुए और कितने विद्रोह हुए? चौंतीस विद्रोह हुए। राजधानी जो है इसने परिवर्तन किया था। इसने जो है दिल्ली से जो है दौलताबाद, जो कि देवगिरी था, इसी का नाम बदलकर जो है इसने दौलताबाद किया था, यहाँ स्थानांतरित किया था। कब किया था? तेरह सौ सत्ताईस में, ताकि उत्तर व दक्षिण भारत के संपूर्ण साम्राज्य को नियंत्रित किया जाए। यह योजना विफल रही। इसका कारण क्या था कि ये अभी बहुत और तीन चार योजनाएं ऐसी लागू करेगा, लेकिन सब योजनाएं विफल थी। इसकी सोच अच्छी थी। देखिए इसका कारण क्या था कि सबसे ज़्यादा प्रांत इसके में थे, तेईस प्रांत थे। तेईस प्रांत एक बहुत बड़ा हिस्सा था। चूँकि अलाउद्दीन खिलजी के समय में जो था वो दक्षिण भारत तक तो पहुंच गया था, अभियान तो किया था, लेकिन यहाँ पर जो शासक थे, यहाँ का जो क्षेत्र था वो दिल्ली के केंद्र में जो है पकड़ में नहीं था, उसके नियंत्रण में नहीं था, इसलिए उसे जो है बार बार अभियान करना पड़ता था। लेकिन मोहम्मद बिन तुगलक के समय में क्या हुआ कि इसने जो है पूरे क्षेत्र को जीता और उसको अपने अधीन किया। तो दिल्ली से जो है दक्षिण तक जो है नियंत्रित करना बहुत मुश्किल होता चला जा रहा था। और दौलताबाद और देवगिरी जो था उसके मध्य में पड़ता था, जहाँ से जो है इसको आसानी से जो है कंट्रोल किया जा सकता था। क्योंकि अब जो है तेरह सौ सत्ताईस तक क्या हुआ कि अब धीरे धीरे विद्रोहों की संख्या बढ़ रही थी और इन विद्रोहों को नियंत्रित करने के लिए जो है दिल्ली से बार बार सेना को बुलाना जो था वो आसान काम नहीं था। इसलिए इसने सोचा कि दिल्ली के जगह में जो है दौलताबाद को मतलब राजधानी बनाया जाए। लेकिन विफल क्यों हो गया? विफल इसलिए हो गया कि जो दिल्ली में जो लोग रहते थे उनको जो है दौलताबाद लाने के लिए जो है बहुत सारा साधन दिया गया, लेकिन ये लोग जो है तो मतलब दौलताबाद के वातावरण से जो है मतलब बहुत मतलब परिचित नहीं थे, जिसके कारण जो है वहाँ पर जो है ये लोग बार बार दिल्ली आने के लिए जो है विद्रोह करते रहते थे। अंत में क्या हुआ, बहुत सारे उलेमाओं और वहाँ पर जितने नागरिकों को लाया गया था उन्होंने जो है इतना विद्रोह किया। लास्ट में क्या हुआ कि मोहम्मद बिन तुगलक ने जो है सभी को जो है दिल्ली जाने का आदेश दे दिया। इस तरह से सोच जो था मोहम्मद बिन तुगलक का बहुत अच्छा था, लेकिन जो है अलग अलग कारणों से जो है वो विफल होता चला गया। इसके बाद है चांदी के सिक्के के साथ जो है तांबे का सिक्का चलवाया। इसने क्या किया कि जो चांदी के सिक्के थे उसके साथ में जो है तांबे का भी सिक्के चलाया, ताकि सोने और चांदी जैसे बहुमूल्य धातुओं को जो है नष्ट होने से बचाया जा सके। ये जो है सोना और चांदी जो था एक बहुमूल्य धातु था जो कि सिक्कों के रूप में ही होते, इससे क्या होता था वो नष्ट होता होता चला जा रहा था। इसलिए उसको बचाने के लिए जो है इसने तांबे के सिक्के चलाए। लेकिन हुआ क्या कि इसके बदले में क्या हुआ कि बड़े स्तर पर जो है नकली सिक्के बनाए जाने लगे। फिर ये योजना जो है विफल हो जाएगा। अतः बाजार में जो है सभी तांबे के सिक्के वापस लेकर जो है सरकारी खजाने से उनके बदले में चांदी के सिक्के दिए गए। इससे खजाना खाली हो गया। यानी कि इसने क्या किया कि चांदी के सिक्के को बचाने के लिए जो है तांबे का सिक्का उसके जगह में चलाया, लेकिन इतना नकली सिक्का आ गया कि लास्ट में सब सिक्कों को जो है रिटर्न करना पड़ा और उसके बदले चांदी का सिक्का देना पड़ा, जिससे खजाना खाली हो गया। मोहम्मद बिन तुगलक ने जारी स्वर्ण के सिक्कों को जो है इब्न बतूता ने जो है दिनार की संज्ञा दी थी। यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक ने जो सोने का जो सिक्का चलाया था उसको इब्न बतूता जो है दिनार कहा है। अब जानते हैं कि इब्न बतूता कौन था। तो इब्न बतूता जो है तेरह सौ तैंतीस से लेकर तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी तक जो है भारत में रहा। इब्न बतूता जो है ये मोरक्को का मूल निवासी था और अफ्रीकी यात्री था। यह जो था मोहम्मद बिन तुगलक के कार्यकाल में भारत आया और तुगलक ने इसे जो है आठ वर्ष तक के लिए दिल्ली का काजी भी नियुक्त किया था और तेरह सौ बयालीस में उसे सुल्तान के राजदूत के रूप में चीन भेजा गया। इब्न बतूता ने ही एक पुस्तक भी लिखी है, किताबुल रेहला। इसी पुस्तक से जो है बहुत सारी जानकारी जो है मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में भी जो है पता चलता है। इस तरह से जो है इब्न बतूता के बारे में जानिए, ये कहाँ का निवासी था, मोरक्को का मूल निवासी था और अफ्रीकी यात्री था। ये भारत में जो है तेरह सौ तैंतीस में आया और तेरह सौ सैंतालीस में गया।
और आठ वर्ष के लिए जो है काजी नियुक्त हुआ और तेरह सौ बयालीस में जो है ये चीन भेजा गया। इसकी एक प्रसिद्ध पुस्तक है किताबुल रिहला। मोहम्मद बिन तुगलक ने जो है कृषि की उन्नति के लिए भी जो है एक विभाग की स्थापना की, वो था दीवाने कोही की स्थापना इसने जो है की थी। इस विभाग का मुख्य कार्य था कृषकों को प्रत्यक्ष सहायता देकर अधिक भूमि कृषि कार्य के अधीन लाना। यानी कि इस विभाग का ये काम था कि जो है ज़्यादा से ज़्यादा भूमि में जो है खेती किया जाए, जिससे कि राजस्व में भी वृद्धि होगी। इसका ये काम था। साठ वर्ग मील की भूमि एक लंबा टुकड़ा इस कार्य के लिए चुना गया और फसल चक्र के अनुभव हेर फेर के साथ विभिन्न फसलों की खेती की गई। यानी कि एक बहुत बड़ा भूमि को जो है इसने तैयार करवाया था कृषि के लिए। तेरह सौ पच्चीस तेरह सौ सत्ताईस में क्या हुआ कि सुल्तान ने दोआब के क्षेत्र में जो है कर वृद्धि कर दी। ये एक नया प्लान फिर था, लेकिन दुर्भाग्य देखिए उसका कि इसी समय जो है वहाँ अकाल पड़ गया। इसके बाद भी जो है कर की वसूली जारी रही, जिससे किसानों ने जो है फिर वहाँ विद्रोह कर दिया। यानी कि एक तो कर की मतलब वृद्धि हो गई और वहाँ पर अकाल आ गया, लेकिन अधिकारियों ने क्या किया कि राजस्व की वसूली को जारी रखा, जिससे किसानों ने जो है विद्रोह कर दिया। बहुत सारी किताबों में यहाँ तक लिखा है कि किसानों ने जो है अपने फसलों को ही आग लगा दिया, ना फसल रहेगा ना देना पड़ेगा राजस्व, इसलिए भी कर दिया। लेकिन ये जो विद्रोह हो रहा था किसानों के द्वारा, ये सुल्तान तक नहीं पहुंच पा रहा था, ये खबर जो है सुल्तान तक नहीं पहुंच रहा था, ये भी एक समस्या था। बाद में जब इसको सुल्तानों तक ये खबर पहुंचा तो सुल्तान ने क्या किया कि किसानों की सहायता और अत्यंत कम दाम में जो है इसने एक ऋण दिया, जिसको कर्जा कह सकते हैं, सोंधर नाम का, ठीक ना, उपलब्ध कराया। लेकिन ये भी जो है बहुत ज़्यादा फायदेमंद नहीं रहा। अधिकारियों ने जो है इस पर भी लूटमार कर दी और ये योजना पूरी तरह से विफल हो गई। तुगलक जो है जब दौलताबाद में था तभी तागी के नेतृत्व में जो है गुजरात में एक विद्रोह हुआ। सुल्तान उसे दबाने के लिए गुजरात गया। जब ये दौलताबाद में था तो गुजरात में जो है एक तागी नाम के ने जो एक विद्रोह कर दिया और ये गुजरात उसको दबाने के लिए गया और तागी जो था वो पराजित हुआ और वो भाग कर सिंध चला गया। सुल्तान गुजरात में शांति व्यवस्था स्थापित करके तागी को समाप्त करने के लिए सिंध की ओर रवाना हुआ। मार्ग में ही सुल्तान बीमार पड़ा और थट्टा के निकट जो है बीस मार्च तेरह सौ इक्यावन में जो है अल्लाह को प्यारे हो गए, यानी कि मृत्यु हो गई।
इसके निधन के बाद बदायूं ने लिखा था कि सुल्तान को उसकी प्रजा से और प्रजा को अपने सुल्तान से मुक्ति मिल गई। यानी कि प्रसिद्ध ये युक्ति है बदायूं की। मतलब कहना यही है कि सुल्तान जो है जो नया नया योजना ला रहा था और अंत में विफल हो रहा था, उसी के उपहास में लिखा था कि सुल्तान को उसकी प्रजा से जो है, प्रजा को सुल्तान से जो है मुक्ति मिल गई। खुरासान योजना, ये भी योजना नहीं हुई थी। कुमायूं के पहाड़ी प्रदेशों में आरंभ हुआ और ये जो है कराचिल सैन्य अभियान तक चलाने का एक विचार था। लेकिन इस अभियान में जो है जो किया गया था इसका कारण था, उस समय क्या हो रहा था कि चीनी लोग जो थे, चीनियों का जो है बढ़त जो है धीरे धीरे भारत की ओर हो रहा था। इसी को रोकने का जो है मेन उद्देश्य था। और हरिश्चंद्र वर्मा साहब तो लिखते हैं कि उसी मोहम्मद बिन तुगलक ने जो तीन लाख सत्तर हज़ार का जो सैनिक तैयार किया था, उस अभियान को भी नहीं किया गया। और तीन लाख सत्तर हज़ार को जो है मोहम्मद बिन तुगलक ने सैनिक के रूप में तैयार किया था, उसे जो है एक वर्ष का जो है पहले ही वेतन दे दिया था। और अगर उसको भंग किया जाता उतने बड़े सेना को तो फिर समस्या होती। तो मोहम्मद बिन तुगलक चाह रहा था कि इस समय जो है चीन जो उत्तर दिशा से आ रहा है उसको रोका जाए। लेकिन समस्या क्या हुआ कि वो जो सेना भेजा गया वो भूमि पर तो लड़ने के लिए बहुत अच्छा था, लेकिन पहाड़ी क्षेत्रों में जो है वो लड़ने के लायक नहीं था। और दस हज़ार सेना जो है भेजा गया और बच के कितना आया, मात्र दस ही बच के आया। बाकी जो है वो जो मार्ग में ही जो है वो लोग मृत्यु के हो गए हैं। इसके बाद एक प्रयोग और था, सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन, जो कि तेरह सौ उनतीस से तेरह सौ तीस में किया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने एक और कदम उठाया, सांकेतिक मुद्रा। अगर कहा जाए कि अगर ये तेरह सौ उनतीस में चल रहा था तो आज भी हम लोग सांकेतिक मुद्रा को ही प्रचलन करते हैं, यानी कि समय से पहले उसका सोच था मोहम्मद बिन तुगलक का। आज हम लोग सांकेतिक मुद्रा ही चलाते हैं। वो जो कागज़ होता है, पेपर तो सब है पेपर होता है, लेकिन उसमें संकेत जो दिया हुआ रहता है तभी ना हम लोग कहते हैं कि ये सौ का नोट है, ये पाँच सौ का नोट है। तो सांकेतिक मुद्रा जो चलाया गया था इसी जो है मतलब मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा जो चलाया गया था, इस कागज़ का जैसा नहीं था, वो अलग था। चौदहवीं सदी में क्या हुआ था कि विश्व में जो है चांदी की कमी हो गई थी।
इस कारण से जो है इस मुद्रा का जो है इसके दिमाग में सोच आया था। इससे पहले जो था चीन का कुबलई खां पहले ही इस मुद्रा का सफल प्रयोग कर चुका था और ईरान के गजन खां ने जो है मंग, मंगोलों को समय में जो ये मंगोल थे उसने भी जो है इस प्रयोग को किया था। तो इसमें हुआ क्या था क्या था मोहम्मद बिन तुगलक ने कांसे का सिक्का चलाने का फैसला लिया जिसका मूल्य चांदी के टंके के बराबर हो। यानी कि जो पूरे विश्व में जो है उस समय चांदी की कमी हो गई थी, इस कारण से कांसे का मुद्रा चलाया और उसका मूल्य क्या रखा, जो कि चांदी का मूल्य था। लेकिन इसका भी परिणाम जो है गलत हुआ। कैसे गलत हुआ? अब क्या हुआ, हर घर जो था वो एक तरह से टकसाल बन गया और हर एक घर में जो है कांसे की मुद्रा बनने लगी। और क्यों, इसका कारण था कि मोहम्मद बिन तुगलक जिस मुद्रा को चला रहा था उस पर जो है मुद्रा टकसालों के जो है नियंत्रण में नहीं था, उसमें किसी तरह का राजकीय चिन्ह नहीं था। बहुत सारा का ऐसा नहीं था कि चिन्ह था जो दूसरा आदमी कॉपी नहीं कर सकता था, वो विशेष किसी प्रकार का नहीं था, एक खास प्रकार का जो इसमें किसी तरह का मार्किंग किया जाता होगा तो वो घर घर में होने लगा। इससे क्या हुआ कि नकली सिक्का ज़्यादा हो गया, ये भी एक समस्या हो गया। लोगों ने स्वयं ही मुद्रा जो है ढालने लगा, फिर ये एक ही हो गया। अंततः मोहम्मद बिन तुगलक ने जो है सांकेतिक मुद्रा को भी जो है वापस ले लेने का फैसला लिया। इससे क्या हुआ कि कांसे के सिक्के के बदले चांदी के सिक्के देने का वादा किया। यानी कि अब जितना भी कांसे का सिक्का था वो सब सिक्का जो है मोहम्मद बिन तुगलक के खजाने में चला गया और चांदी का सिक्का सब बाहर आ गया। यानी कि फिर से खजाना जो था वो खाली हो गया। एक और अभियान जो बताए थे, क्राचिल का सैन्य अभियान। यह राज्य हिमाचल की तराई में स्थित आधुनिक कुमाऊं जिले में था। यह आक्रमण के समय तिब्बत की सर्दी और बर्फीले तूफान ने संपूर्ण सेना को नष्ट कर दिया। जो बचे वो जो है प्लेग से मारे गए। यानी कि ये भी अभियान जो है पूरी तरह से जो है विफल ही रहा। तेरह सौ छत्तीस में जो है हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने जो है विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। वो था मोहम्मद बिन तुगलक के समय में ही। इसके पूरे विस्तृत रूप को पढ़ेंगे हम लोग बाद में।
तेरह सौ सैंतालीस में जो है अलाउद्दीन बहमन शाह ने जो है बहमनी साम्राज्य की स्थापना की थी। और इसने जो है उश्र एवं ज़कात को छोड़कर शेष सभी कर जो है समाप्त कर दिया था। अपने सिक्कों पर जो है उल सुल्तान जिल्ली अल्लाह, यानी कि इसका अर्थ होता है ईश्वर सुल्तान का समर्थक है, इस उपाधि को भी जो है इसने अपने सिक्कों में ढलवाया था। तो इस तरह से जो है ये तुगलक वंश का पहला वीडियो है। इसमें जो है हम लोग गयासुद्दीन तुगलक के बारे में और मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में पढ़ें। इसके बाद जो है फिरोज शाह तुगलक के बारे में पढ़ेंगे। और ये वीडियो जो है आपको जैसा भी लगा हो लाइक और डिसलाइक का बटन दबा के आप बता सकते हैं। साथ ही साथ जो है कमेंट भी कर सकते हैं कि ये वीडियो जो है आपको कैसा लगा, और इससे संबंधित अगर किसी प्रकार का प्रश्न हो तो वो भी जो है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.